Hello everyone, welcome back to the channel. Instalment payment system का हम लोगों ने करीब करीब सारा टॉपिक कवर कर लिया है। एक लास्ट टॉपिक जो है प्रोविज़न फॉर Doubtful Debts आज हम लोग करने वाले हैं। ये क्या होता है, आइए बात करते हैं। बिजनेसमैन अपने बिजनेस का एक्यूरेट यानी अप्रोप्रिएट यानी बिल्कुल सही प्रॉफिट या लॉस कैलकुलेट करने के लिए अपने बिजनेस में वो provision for doubtful debts create करता है। यानी बिजनेसमैन को लगता है कि हर साल कुछ ना कुछ पैसा जो है डेटर्स यानी जिसको हम लोगों ने उधार माल बेचा उससे कुछ ना कुछ पैसा डूब जाता है, तो उस पैसा को जो है वो, अ, पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में एज अ लॉस शो करता है। यानी वो डेटर्स का कुछ पैसा जो है, कुछ अमाउंट जो है वो as a provision for doubtful debts, इनको उसको डाउट होता है कि ये पैसा डूबने वाला है, तो पहले से वो प्रोविज़न करके चलता है ताकि उसको बिजनेस का एक्यूरेट प्रॉफिट या लॉस पता चले। तो हमारे इधर जो Instalment payment system में है, इसमें हम लोग देखेंगे कि जो वेंडर है वो यहाँ पर, अ, मशीन या कोई एसेट सेल कर रहा है, तो वेंडर को लगता है कि कुछ पैसा डूबने वाला है हमारे डेटर से, उसने परचेजर को कुछ माल उधार में बेचा है, मशीन हो या कोई दूसरा एसेट्स हो, इसीलिए वेंडर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में provision for doubtful debts account open करेगा, यानी डेटर्स पर कुछ अमाउंट प्रोविजन क्रिएट करेगा। जो डेटर्स है यानी जो अमाउंट ड्यू होता है उसी पर प्रोविजन क्रिएट करते हैं। तो वेंडर के खाते में हम लोग को provision for doubtful debts account एक एडिशनल अकाउंट ओपन करना है। परचेजर को इससे कोई लेना देना नहीं है, इसलिए परचेजर अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में provision for doubtful debts account open नहीं करेगा। तो चलिए आज ये क्वेश्चन से हम लोग सारा कुछ समझते हैं। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट अप्रैल 2009 को ए लिमिटेड ने परचेज किया है Instalment payment system से एक मशीन मिस्टर बी से। तो बी है आपका वेंडर और ए है परचेजर। मशीन एक खरीदा गया है उधार में Instalment payment system में, साठ हज़ार रुपया इसका कैश प्राइस है और पच्चीस हज़ार रुपया जो है डाउन पेमेंट कर दिया गया है। बैलेंस जो है तीन एनुअल instalment में पे किया गया है। पहला एनुअल instalment है पंद्रह हज़ार दो सौ पचास, दूसरा आठ हज़ार सात सौ पचास, तीसरा तेईस हज़ार का पेमेंट किया गया है। थर्टी फर्स्ट मार्च ईच ईयर को हर साल इकतीस मार्च को पे किया गया है। Three installments include fifteen percent interest on interest per annum. तीनों ही instalment में जो है इंटरेस्ट इंक्लूड है फिफ्टीन परसेंट के हिसाब से पर अनम सालाना। बी लिमिटेड ऑल्सो क्रिएट्स, देखिए यहां से देखिए B limited also creates, also मतलब भी, यानी सारा अकाउंट तो ओपन करेगा ही, एक और अकाउंट ये क्रिएट करेगा प्रोविजन फॉर Doubtful Debts, जो हम लोग को यहाँ सीखना है, बनाना है आज। At the rate of five percent on debtor, तो वेंडर जो है बी लिमिटेड वो अपने डेटर्स पर फाइव परसेंट का जो है provision for doubtful debts create करेगा। टेन परसेंट राइट ऑफ करना है पर एनम डेप्रिसिएशन एसेट्स पर।
और the cost of the machine on the basis of straight line method, straight line method से 10% का डिप्रिसिएशन चार्ज करना है। Prepare necessary ledger accounts in the books of vendor. हम लोग को सिर्फ वेंडर के बुक में एंट्री करना है, अकाउंट बनाना है, यानी, अ, बी लिमिटेड के खाते में, ए लिमिटेड के खाते में हम लोग कुछ भी नहीं करना है। सबसे पहले तो इंटरेस्ट कैलकुलेट करना पड़ेगा, कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट। बाकी बात हम लोग रास्ते में करेंगे। Year, amount paid and cash due. Interest का कैलकुलेशन हम लोग इस कॉलम में करेंगे और लास्ट में cash value equal to instalment minus interest. Instalment में से इंटरेस्ट माइनस कर देंगे, कैश वैल्यू हम लोग को पता चल जाएगा। कैश वैल्यू हम लोग को चाहिए अमाउंट ड्यू कैलकुलेट करने के लिए। चलो जी, तो कैश प्राइस हमारा है फर्स्ट अप्रैल 2009, फर्स्ट अप्रैल 2009 को कैश प्राइस ऑफ मशीन 60,000 का मशीन है। सेम डेट को less down payment, down payment made, 25,000 रुपये का डाउन पेमेंट है, तो ये 35,000 रुपया हमारा ड्यू रह जाएगा। तो सबसे पहले तो इस 35,000 पर हम लोग को 15% का इंटरेस्ट कैलकुलेशन करना है। 35,000 का 15% 5,250। फर्स्ट इंस्टॉलमेंट जो हम लोग पे करेंगे वो है 15,250 रुपये का। 5,250 इसमें इंटरेस्ट इंक्लूड है। 10,000 रुपया हम लोग कैश वैल्यू वाला अमाउंट ये हम लोग पे करेंगे। इस अमाउंट से अब हम लोग थर्टी फर्स्ट मार्च 2010 को पे कर रहे हैं। याद रखिए इस कॉलम में हम लोग को सिर्फ कैश वैल्यू वाला ही अमाउंट डालना है। तो 15,250 हम लोगों ने जो पे किया है इसमें कैश वैल्यू जो है वो 10,000 ही हम लोगों ने पे किया, बाकी तो इंटरेस्ट था। तो लेस कैश पेड 10,000 हम लोगों ने पे किया, 25,000 का अमाउंट ड्यू रह गया। फिर से अब 25,000 पर 15%, ये होना चाहिए तीन हज़ार सात सौ पचास। दूसरा instalment आपका है आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये का। आठ हज़ार सात सौ पचास में तीन हज़ार सात सौ पचास इंटरेस्ट इंक्लूड है, यानी पाँच हज़ार रुपया कैश वैल्यू का है। पाँच हज़ार रुपया कैश वैल्यू का है, लेस कर देंगे पाँच हज़ार। ये इकतीस मार्च दो हज़ार ग्यारह को लेस कैश पेड। अब बीस हज़ार रुपया हमारा ड्यू रह गया लास्ट instalment. चलो जी, बीस हज़ार पर फिर से अब फिफ्टीन परसेंट तीन हज़ार रुपया इंटरेस्ट हो जाएगा। और लास्ट instalment आपका तेईस हज़ार रुपये का है, इसमें तीन हज़ार इंटरेस्ट इंक्लूड है, तो ट्वेंटी थाउजेंड जो है ये कैश का अमाउंट है, कैश वैल्यू। और लास्ट में थर्टी फर्स्ट मार्च टू थाउजेंड ट्वेल्व को हम लोग कैश पे कर देंगे ट्वेंटी थाउजेंड। सारा मामला रफा दफा, पूरा का पूरा अमाउंट पेड हो गया। चलो जी, डेप्रिसिएशन अगर कैलकुलेट करना हो तो डेप्रिसिएशन हो जाएगा आपका सिक्सटी थाउजेंड का टेन परसेंट छः हज़ार। लेकिन डेप्रिसिएशन का कोई मतलब नहीं बनता है, क्योंकि डेप्रिसिएशन जो है परचेजर के लिए काम का चीज़ है। मशीन अकाउंट जब बनाएगा तो डेप्रिसिएशन वहाँ पर वो पोस्ट करेगा, कैलकुलेट करेगा, एंट्री करेगा। हम लोग को वेंडर खाते में बनाना है, वेंडर को एसेट्स यानी मशीन अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है। चलो जी, अब हम लोग सारे नेसेसरी अकाउंट बनाते हैं, जिसमें कि सबसे पहला अकाउंट हमारा होगा। सारे अकाउंट हम लोग को वेंडर खाते में बनाना है, इसीलिए in the books of vendor यानी बी लिमिटेड हम लोग को पहला अकाउंट बनाना है परचेजर अकाउंट, यानी बोले तो ए लिमिटेड अकाउंट। याद करो जी, फर्स्ट एंट्री हम लोग क्या करते हैं, मशीनरी परचेजर करता है, वेंडर खाते में है ना, तो वेंडर एंट्री करता है ए अकाउंट यानी purchaser account debit to machinery account और to interest suspense account. Interest suspense में होल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट को डाल दिया जाता है। टोटल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट देखो जी, टोटल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ हो गया पाँच और तीन आठ, आठ तीन ग्यारह और एक बारह हजार। टोटल अमाउंट आपका है इंटरेस्ट का बारह हजार। चलो, तो ये हम लोगों ने क्रेडिट किया है तो क्रेडिट साइड में आ जाएगा। तो A limited account, sorry A limited account को हम लोगों ने डेबिट किया है तो डेबिट साइड में आ जाएगा टू Machine account to interest suspense account. Machine हो जाएगा साठ हज़ार का, बारह हज़ार का टोटल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट हो गया। ये फर्स्ट अप, ये फर्स्ट अप्रैल टू थाउजेंड नाइन का, टू थाउजेंड नाइन को ये काम हुआ है। फर्स्ट डेट को, सेम डेट को जो है डाउन पेमेंट उसने पच्चीस हज़ार का कर दिया था। तो ये जो ए लिमिटेड है ना, ये वेंडर हम लोगों के लिए ये डेटर्स है, तो डेटर्स डेबिट में बढ़ेगा, क्रेडिट में घटेगा। तो डेबिट में ये बहत्तर हज़ार का डेटर्स बन गया है। जब वो डाउन पेमेंट करेगा तो क्रेडिट में एंट्री डालेंगे हम लोग, बाय बैंक अकाउंट डीपी बोले तो डाउन पेमेंट पच्चीस हज़ार रुपये का डाउन पेमेंट है सेम डेट को, फर्स्ट अप्रैल 2009 को। चलो जी, अब साल आपका कंप्लीट होगा। जब साल आपका कंप्लीट होगा तो इंटरेस्ट ड्यू का एंट्री करते हैं। इंटरेस्ट ड्यू का एंट्री होगा interest suspense account debit to interest, interest suspense और इंटरेस्ट, ये दो आया है एंट्री में आपका, तो इसमें तो भाई एलिमिटेड है ही नहीं एंट्री में, तो ये एंट्री पोस्ट नहीं होता है यहाँ पर, ये तो होता था आपका हायर परचेजर में। खैर, आ, अब इसके बाद अब हम लोग जो Instalment का पैसा जो रिसीव करेंगे, वेंडर हैं तो हम लोग पैसा रिसीव करेंगे थर्टी फर्स्ट मार्च को, थर्टी फर्स्ट मार्च 2010 को, तो फिर से बाय बैंक अकाउंट, और पहला Instalment हमारा है पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपये का, तो पंद्रह हज़ार दो सौ पचास रुपया हम लोग रिसीव कर लेंगे, सेवेंटी टू थाउजेंड। यहाँ बैलेंस आ जाएगा सेम डेट को, बाय बैलेंस सीडी इकतीस हज़ार सात सौ पचास। डेट आपका हो जाएगा ये फर्स्ट अप्रैल 2010। इसके बाद फिर से वही एंट्री, हम लोग Instalment का अमाउंट रिसीव करेंगे तो हम लोग करेंगे bank account debit to A A limited, तो ए लिमिटेड क्रेडिट हुआ है तो क्रेडिट साइड में हम लोग लिखेंगे बाय बैंक अकाउंट। बस तीन साल हम लोग को अब Instalment का पैसा रिसीव होना है। तीसरा Instalment आठ हज़ार सात सौ पचास है, ये हो जाएगा इकतीस मार्च 2011 को बाय बैलेंस सीडी। बैलेंस तेईस हज़ार, To balance BD, ये फर्स्ट अप्रैल 2011, थर्टी फर्स्ट मार्च 2012 को by bank account. Last instalment हमारा तेईस हज़ार का है, तेईस हज़ार हमारा ड्यू भी है, पेमेंट करेंगे, ख़त्म। ये हो गया हमारा परचेजर अकाउंट। इसके बाद हम लोग को इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट बनाना है। इंटरेस्ट सस्पेंस वेंडर के लिए, वेंडर फर्स्ट एंट्री करता है, इंटरेस्ट सस्पेंस को डेबिट करता है, नहीं A, A limited account debit to machinery to interest suspense, interest suspense को क्रेडिट किया है तो क्रेडिट साइड में आएगा, ठीक है। पहले तो आ जाएगा by A limited, by A limited account, और टोटल अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर हम लोग डालते हैं बारह हज़ार, अभी टोटल किया था हम लोगों ने। और हर साल at the end of the accounting year due date के दिन एंट्री होता है, interest suspense account debit to interest account, तो इंटरेस्ट सस्पेंस डेबिट होगा तो डेबिट साइड में लिखेंगे टू इंटरेस्ट अकाउंट, और ये हर साल का जो इंटरेस्ट आता है कैलकुलेट होकर उसको लिखते हैं, तो टू इंटरेस्ट अकाउंट, ये तो फर्स्ट अप्रैल 2009 और ये थर्टी फर्स्ट मार्च 2010। पहले साल का इंटरेस्ट, पहले साल का इंटरेस्ट आपका पाँच हज़ार दो सौ पचास, पाँच हज़ार दो सौ पचास। फिर आपका balance to balance CD by balance BD छः हज़ार सात सौ पचास, ये फर्स्ट अप्रैल 2010। इसके बाद फिर दूसरे साल का हमारा टू इंटरेस्ट अकाउंट, दूसरे साल का इंटरेस्ट कैलकुलेट किया है हम लोगों ने तीन हज़ार सात सौ पचास टू बैलेंस सीडी, डेट होगा थर्टी फर्स्ट मार्च 2011।
By balance BD, ये first April 2011, 10 10 11 11 12, 31 March 2012 to interest account. तीसरे साल का इंटरेस्ट हमारा तीन हज़ार रुपये का है और ये आपका इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट भी कंप्लीट हुआ। इसके बाद अब सेल्स अकाउंट बनाना है छोटा सा। वेंडर जो है वो मशीन सेल करता है तो ये एंट्री करता है। आ, सेल जब करता है ना तो सेल जो है कोई भी बिजनेस में उसको ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र करता है। पहले तो सेल किया है फिर ट्रेडिंग में ट्रांसफ़र करेगा। तो जब सेल किया तो वो एंट्री करता है A's account debit to sales account, A's account debit to sales account, to sales account. तो सेल्स क्रेडिट हो गया है, क्रेडिट साइड में आएगा by, by A limited account. Machine का यहाँ पर कैश प्राइस ही आएगा। फिर इस अमाउंट को जो है वो ट्रेडिंग में ट्रांसफ़र कर देता है फर्स्ट अप्रैल, अप्रैल फर्स्ट। फिर इसको वो ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफ़र करता है तो sales account debit to trading account, sales debit हो जाता है टू ट्रेडिंग, तो टू ट्रेडिंग अकाउंट 60,000। छोटा सा ये एक लाइन का दो लाइन का हम लोग को ये अकाउंट बस बना लेना है फॉर्मेलिटी के लिए। चलो जी, अब अपन आते हैं प्रोविज़न फॉर Doubtful Debts. अच्छा ये मैं बाद में बताता हूँ। इंटरेस्ट अकाउंट देख लो। इंटरेस्ट अकाउंट में क्या होता है जी, फर्स्ट ईयर जो है एट, अच्छा ये at the end of the accounting year ही बनता है। हर साल जो है, अ, वेंडर अपने यहाँ करता है interest suspense account debit to interest, interest suspense account debit to interest, interest credit होता है हर साल तो क्रेडिट साइड में आएगा by interest suspense account, by interest suspense account. और फर्स्ट ईयर का इंटरेस्ट है आपका 5,250। 31 मार्च 2010, फिर इस इंटरेस्ट को वो पीएल में ट्रांसफ़र करता है at the end of accounting year, तो फिर ये एंट्री करेगा। पहले तो इंटरेस्ट को उसने क्रेडिट किया है, फिर डेबिट करेगा पीएल में ट्रांसफर करने के लिए। Interest account debit to PL, interest debit हो गया तो डेबिट साइड में लिखेंगे टू पीएल अकाउंट पाँच हज़ार दो सौ पचास। सेकेंड ईयर जो है इकतीस मार्च दो हज़ार ग्यारह को वो सेम एंट्री करेगा बाय, ये तो हर साल होना है, इंटरेस्ट सस्पेंस अकाउंट तीन हज़ार सात सौ पचास का इंटरेस्ट है दूसरे साल का, आ, हाँ जी। फिर इसको पीएल में ट्रांसफ़र करेगा तो टू पीएल अकाउंट तीन हज़ार सात सौ पचास। फिर लास्ट ईयर इकतीस मार्च दो हज़ार बारह को by interest suspense account, last year का इंटरेस्ट तीन हज़ार का है, टू पीएल अकाउंट इकतीस मार्च दो हज़ार बारह। इंटरेस्ट अकाउंट कंप्लीट हो गया। और अब लास्ट में तो इतना अकाउंट जो है हम लोग पहले भी बनाते थे वेंडर के बुक में, लास्ट एक ये अकाउंट जो है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, जिसके लिए हम लोग ये क्वेश्चन कर रहे हैं, ये कैसे बनेगा जी? देखो, जो भी अमाउंट ड्यू रहता है उसी पर हम लोग को प्रोविजन करना है, यानी जो हमारे डेटर्स रहते हैं at the end of the accounting year, साल के अंत में किसी बिजनेसमैन को जो डेटर्स का अमाउंट दिखता है उसी पर वो प्रोविजन क्रिएट करता है। आइए देखते हैं। देखो जी, आ, हाँ चलो, तो ये हम लोग को दिखेगा डेटर्स कितना का है, कौन है डेटर्स हमारा। ध्यान से देखना, डेटर्स हम लोग तो अभी फिलहाल वेंडर के बुक में एंट्री कर रहे हैं, तो अपन मान के चलेंगे हम लोग वेंडर हैं, बी लिमिटेड। हम लोग के लिए डेटर कौन है? ए लिमिटेड। तो ए लिमिटेड जो हमारा डेटर है, तो साल के अंत में, इस साल के अंत में हमारा ड्यू कितना बचा हुआ है ए लिमिटेड के नाम पर, तो हम लोगों को उससे पैसा ड्यू लेना है। तो पहले साल तो हम लोग को पैसा कितना, तो एक तो ड्यू हो गया हमारा तेईस हज़ार, सॉरी इकतीस हज़ार सात सौ पचास। फिर जो सीडी वाला आप देखिए, जितना साल पहले साल के अंत में कितना बचा इकतीस हज़ार सात सौ पचास, फिर दूसरे साल के अंत में आपका तेईस हज़ार, तीसरे साल के अंत में तो ये तो पेमेंट ही हो गया आठ हज़ार सात सौ पचास बचता है। तो हम लोग इस पर करेंगे प्रोविज़न, इस पर करेंगे प्रोविज़न, और आठ हज़ार सात सौ पचास पर हम लोग करेंगे प्रोविज़न। वेंडर ही सिर्फ ये अकाउंट ओपन करता है, परचेजर के बुक में नहीं हम लोग ओपन करेंगे ये अकाउंट। चलो जी, तो सबसे पहले तो सबसे पहले तो जब हम लोग प्रोविज़न क्रिएट करेंगे तो क्या एंट्री करेंगे, वो क्रेडिट साइड में हो जाएगा। यानी प्रोविज़न जो है हमारे बिजनेस के लिए क्या है, पहला साल जब हम लोग एंट्री करेंगे तो हमारे क्रेडिट साइड में आएगा, क्योंकि ये तो हमारे लिए एक तरह का फ़िलहाल अभी अगर देखो तो ये एक तरह क्या है, लॉस है बिजनेस के लिए। तो हम लोग provision for doubtful debts account debit करते हैं, पीएल में हर साल ट्रांसफर करना है, तो क्रेडिट साइड में हम लोग लिखेंगे by PL account, by PL account और इकतीस हज़ार सात सौ पचास का फाइव परसेंट, इकतीस हज़ार सात सौ पचास का फाइव परसेंट पंद्रह हज़ार सत्तासी रुपया, पंद्रह सौ सत्तासी रुपया पचास पैसा। डेट होगा हमारा ये फर्स्ट मार्च थर्टी फर्स्ट दो हज़ार दस को मार्च थर्टी फर्स्ट। फिर अब हम लोग इसको सीडी कर देंगे टू बैलेंस सीडी पंद्रह सौ सत्तासी रुपया पचास पैसा। थर्टी फर्स्ट मार्च 2010। दूसरे साल जो सीडी है हम लोग अब बीडी कर लेंगे, बाय बैलेंस बीडी, यही पंद्रह सौ सत्तासी रुपया पचास पैसा। दो हज़ार दस अप्रैल फर्स्ट। इस साल अब हम लोग क्या करेंगे, देखो जी, तो पहला जो हमारा जो ड्यू था वो इकतीस हज़ार सात सौ पचास, इस पर हम लोगों ने फाइव परसेंट किया। दूसरे साल हम लोग जो है कितना चार्ज करेंगे, टू बैलेंस सीडी, और हम लोग इस साल कितना चार्ज करेंगे, तो जो हमारा ड्यू है तेईस हज़ार पर फाइव परसेंट, ये हो जाएगा ग्यारह सौ पचास रुपया। तो पीएल में हम लोग ट्रांसफ़र करेंगे टू, टू पीएल अकाउंट चार सौ सैंतीस रुपया पचास पैसा।
2011 मार्च 31, फिर हम लोग इसको बीडी कर लेंगे, ब्रॉड डाउन पाँच सौ, सॉरी चार सौ सैंतीस रुपया पचास, नहीं नहीं नहीं, ग्यारह सौ पचास रुपया, अप्रैल फर्स्ट। और लास्ट ईयर हम लोग अब पीएल में ट्रांसफ़र कर देंगे ग्यारह सौ पचास रुपया, दोनों साइड का टोटल इक्वल, बात पूरी हो गई। 2012 मार्च 31 टू पीएल अकाउंट 1150। तो इस तरह से हम लोग प्रोविज़न फॉर Doubtful Debts का अकाउंट ओपन कर लेंगे। तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब आपका, आप इस सब का स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट से। चलो जी, पहले तो इस चार अकाउंट का स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट से। चार अकाउंट हो गया। इसके बाद ये पांचवा अकाउंट, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद बचा हमारा कैलकुलेशन ऑफ इंटरेस्ट और हमारा क्वेश्चन। चलो जी, तो आज हम लोगों ने Instalment payment system का लास्ट टॉपिक जो था हमारा प्रोविजन फॉर Doubtful Debts वाला, हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। इसी के साथ हमारा Instalment payment system हो गया है ख़त्म और अब हम लोग नेक्स्ट चैप्टर की ओर मूव करेंगे। ब्रांच अकाउंट चल ही रहा है और, अ, ब्रांच अकाउंट अब लास्ट कगार पर है, एक आध दो, दो वीडियो और आने हैं। इसके बाद हम लोग कुछ नए टॉपिक नए चैप्टर के साथ मिलेंगे। आज के लिए इतना ही वीडियो, आज के लिए इतना ही। आप वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, बाय।